आज दे मुद्दा प्रोग्राम दे विच निग्गा स्वागत है खबरां दे खबर ले सबनों खबर दे साड़े आसे पासे साड़े आले दौाले वापर रहीं लगातार कट रहीं कट नावा उना दे उते नजर रखनी और उना दे विच्चों कुछ कदी उते डूंगी नजर लाके पैनी नजर दे नाल कोशिश करके उदा विशलेशन आप दे सामने रखना एस प्रोग्राम दा मकसद है वैसे तां लगातार चैनल्स दे उते इतनी ज्यादा खबरां दिया हन के उना नू सारे नू थोड़े जिसमें विच्च असी नहीं गल कर सकते अलबता जेडियां साड़े नाल तल्लक रख दिया हन या महसूस कीता जानदा है कि सानू उदे ते गल करनी चाहीदी है उना दे उते असी आप नाल विचार सांजे कर दे हम इस दे अलावा इस प्रोग्राम दा दूजा पड़ा किसे विचेश महमान दे नाल आपने किसे मुद्दे उते गल बात करनी अज जिस मुद्दे उते असी गल बात करांगे असी काफी चिन्ते थां काफी ज्यादा हमेशा इस काल्दा दिकरणदा है कि असी अपने विरसे, असी अपने हेरिटेज उसनू साम नहीं रहे पर जेडा विरसा सामबन दाए को प्राला साचफ खंड सिरी हरं मंदर साहट दरबार सहाब देविच दरबार सहाब मुजियम देविच केता गया सी वह एक बहुत ही मियारी काम सी और उस दी की हालत है होन उस दी उत्ते की हो रहा है और जिनादी उस म्यूजियम नो स्थापत करन वेच बहुत वड़ा योगदान है बलकि कह ले आ जाए इतिहासक योगदान है उस दे बारे उना बारे असी आपनाल कल बात करांगे और उस विरसे दे बारे आपनों जानकारी दवांगे ते इस दे अलावा जिड़ा इस प्रोग्राम दा पड़ा है ओ है तौड़े विचार तौड़ी आवाज आवाज खलक नकारा ए खुदा तौड़ी आवाज उत्थे तक पहुंच दी है जित्थे ए कारता कड़िया जानी है हैं ये थे पॉलिसी बढ़ाईया जाने हैं पर शुरुवात असी कुझ को सुर्खिया ना करांगे सब तो पहली सुर्खिय जिस थांदे असी बैठे हैं इस थे आले दौाले काफी गंबीर वावरो लेदा खत्रा मंडरा रहा है तिन स्टेटा ने पहला ही एमर्जंसी डिकलेर कर दिती सी ओसन नॉर्थ कैरोलाइना न्यू जर्सी विर्जीनिया पर होन न्यू यॉर्क स्टेट ने में एमर्जंसी डिकलेर कर दिती है एमर्जंसी डिकलेर करनदा एक कांस्टिचूशनल पक ए है के स्टेट नू गर्मेंड नू एक्स्ट्रा फंड्स तेड़े वादो खर्चे होने हन उदे लेई उनानो इजाज़त मिल जान दी है ए जरूरी नहीं के केवल उस्टा नुकसान दे पकों ही गल करके एमर्जंसी लगाई जान दी है बलके लोडीन दे फंड्स भी मजूद होन उना दी कमीन आए इसलिए वी किता जान दा है सरकार वलों एजनसीज वलों लोकानों बार बार आगा किता जा रहा है वो अपने सारे परबंद जरूर रखन और ए जो है इस वार ए हरिकेंड ए आईरीन काफी गंबीर है और काफी खतरनाक वी हो सकता है बार बार चेतावनी में दिती जा रही है और बचा विछी बचा है इस दे अलावा चड़ी दूसरी ख़बर है ओ है इलेक्शन कमिशन आफ इंडिया उना ने पंजाब सरकार दे चीफ सेक्टरी नो दिर्देश निर्देश जारी कीता है के पंजाब दे डी जी पी सरदार पीएस गिल और प्रिंसिपल्स कतर जड़े हन दरबारा सिंग गुर इन्ह दोना दे उते नज़र रके जाएं आम तो दोड दे पुलीस लोग का दे नज़र रक दी है पर इलेक्शन कमिशन ने चीफ सेक्टरी नो किया है तुसी पुलीस मुखी दे नज़र रک हो क्योंके बार बार ओना दा मोगे विच जाना और चोना आरही है हन और जदों उनाने ऐलान कर देता है कि ओ जिड़े राज कर रही पार्टी श्रोमनिय काली दलवलो कैंडिडेट देता हुरते चोना लड़नगे सो उना दिया कारवाईया दे उते दजर रखनी सरूरी है खास करके उस हालाद दे विच जदो एक खबराईया कि सरदार परमजीत सिंग गिल्दी स्टेज दे उते कुछ प्रोक्लेमड आफेंडर्स पगोड़े करार देते हुए ओवी उनाने स्टेज सांजी कीती जो के एक गंबीर मामला समझया जानदा है और इस दे उक्ते पोलीस ने अपनी पूरी अंगेली जाहर कीती है कि उनानो इस बारे कोई जानकारी नहीं है तीसरी खाबर ओवी वतन तो आई मांसा गुबिंदपुरा थर्मल प्लांट दे ली जेना किसाना दी ओना दियां जमीन ना एक्वाइर सरकार ने कर लियां ओ तरने ते बैठे सी और दरजन तो वद जेड़े किसान हन ओ फटड़ होए हन जखमी होए हन ओना दी मांग के साड़ी जमीन तक के नल ना एक्वाइर किती जाए इस दे उते आन वाले समय विच चोंके चोना दा महौल भी है दूसरीयां पार्टियां भी एदे उते कारवाई कर सकती हन और खास करके मनफरीत सिंग बादल उनने ऐलान कीता है कि ओ इस एजिटेशन दे विच शामल हो अखीर जान दे जान दे एक चोटी जी सुर्खी पार्लियमेंट दे विच राज्य सबा मेंबर अमर सिंग जेड़े के खुद एक बहुत वड़े इंडस्टियलिस्ट हैं और काफी सुर्खियां विच रहन वाले और जेना दा इंडस्ट्री फिल्म इंडस्ट्री या वड़े वपारक करानिया देनाल उन अदा बहुत वड़ा काफी डूंगा तल्ग है उननों कैश जड़ी सी नगदी काफी वड़ी रकम जो पार्लियमेंट विच लहराई गई और उस्ते उते मुकदमा दर्ज होया उननों चार्च शीट कीता गया है और अदालत ने उननों होकम जारी कीता है कि ओच छे तरीक नों अदालत दे सामने पेश होन और उननों चार्च शीट कीता गया है ए कुछ सुर्खिया हन होन इस दे बाद असी छोटा जया वक्वाला मांगे और कोशिश करांगे अपने महमान उना देनाल सच खड़ सरी दरबार सहब दे विच उस म्यूजियम दे बारे आपना विचार संजे कर सकी जस्प जबी दे सूजवांदर शिकांदा वक्वे दे बाद निग्गा स्वागत है असी जड़ा खास मुदा अच तो आड़े ना लेना चांदे सी उसाड़े विरसे देनाल तल्लक रखता है साड़े विरासत देनाल उसता तल्लक है कौमा दा इतिहास, कौमा दी यकजैती, कौमा दा पविक, उना दे इतिहास, उना दे विरसे, उना दे विरासत, उना दे लिखता, उना दे गरंथा, इना सारें चीजां दा मुझसमा हुंदा है और बाशुर कौमा ओहन जेडियां एक-एक कत्रेनू साम के रख दिया हन पर जे कर इस पक्खों देखिया जाए ता फिर असी बहुत मुफलस हां बहुत गरीब हां बहुत ही साड़ी मारी हालत है साड़ा विर्सा लंडन दे निलाम करा दे विच निलाम हुंदा है इस तरह जापदा है जिमें साड़ी दस्तार निलाम कीती जा रही है एक बहुत ही तरस योग हालत है पर उस दा कारण किसे दूसरे नो उसी दोश नहीं दे सकते सब तों पहला वड़ा उपराला जो कीता गया उसी दरबार सहब दे विच सिक आर्ट नो बाकाइदा तो और दे उत्ते कला किरत नो साम बनदा और जेड़ा उस दे विच रोल अदा कीता जेड़ा निट के कम कीता उसी एक ऐसी शक्सियत जेना ने अपनी उस कूची दे नाल अपने आपनों मी अमर कर लेया उहन सरदार करपाल सिंग जी अच सानों बाहत खुशी है के दरबार सहब दे म्यूजियम दे विच कला किरतियां दरबार सहब विच आपड़े विरसे नो संबन दी गल और उना दे सपुतर साज जरनाल सिंग जी जो खुद भी एक बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं और जो इस वे ले कैनेडा दे मिच मकाम कर दे हैं उस साड़े नाल लाइन दे उते जुड़ चुके हैं असी ओना नाल साकरपाल सिंग जी दे कम और दरबार सहब दे म्यूजियम विरसे वविक दे बारे गल करांगे साज जरनाल सिंग जी जास पंजाबी दे दर्शका दे रूबरू होन ले तो आड़ा बहुत बहुत निगा स्वागत है सथियाकाल तो आनों जी आया नों गले जिनाल सिंग जी असी असली मुद्धते गल करंटो पहले एक जे कर एक तो दस तक दे पैमाने दे विछ गई है ते जिड़ा साड़ा शौक या चेतनता कला दे बारे कला किर्ट दे बारे है तुसी उसनों किस मियार दे किस लेवल दे उते रखना चाओगे कि सिक कौम दे बिच आपने विर्से और कला दे ली कितनी की चेतनता है लामा साब मुच्चे तौर थी अड़ा पंजाबी पाई चारा और एक पाई चारे दिगाल करिये तो एदे विचे मूल तौर थे साहत कला संपे अचार संगीत एख जी यहां जडियां सूख हम कलावा ने विचे नदी रुची बहुत ही काटद है ताइज नो जे तुसी पुच्छा भी एक तो दासते ग्रेड दे विच मैं दो जाते ने नमबर ते रखूँगा चलो शोकर है तुसी नेगेटिव विच नहीं देते नमबर है जी कटो कट तुसी दो तक है जी नहीं विचों कोश तमलब हैगी दिम बहुत और बहुत गिंटी काट हैगी जी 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 सो एक गल जी तुसी कही है एक बहुत ही सही गल है पर असी देखते हैं अज पावें साड़े विच थोड़ी जी इस पासे अवेसला पान आया है पर जर्नेल सिंग जी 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 असी पुराने अपने बज़रगां दी गल करिये ता पावें हजूर साब है बाबा बकाला है बाबा अटल है या हरमंदर साहब दे विच ही ले लिए बहुत ही नायाब तार दे उते ओ वाल मूरिल्स पेंटिंग्स और खास करके कताबा दे विच वी गरंथा विच वी जी में बीच आली जनम साखी लंडन विच पही है ते उना विच उना ने कीता सो ए जीड़ा पुराणे बज़रगां दे विच एदा मतलब दे लिच चितनता सी और केड़ा दोर आया जीड़े विच आके एकदाम भी खतम हो गया की उदे लिच साड़ियां जंगा जुदा दा असर होया या अपनी होंदनू बरकरार रखन वल ज्यादा त्यान देता ग साड़ा रोल रहा और बहुत रुची रही है और जमें तुस्य जित्रकारी चुक्के हों सारे प्रातन गुरुस्ताना में विच कंद चितर होने सी इतहास दर्साओं में ते पर बिन्नू यह लगदा है बई कि इसारा कुछ जो हुई यह कलादा दौर्ट चलिया है इसारा जंगा जुद्धा ने दौर्टों बाद दी दे चितरकारी जिन्नी में सम्दा चितरकारी कंद चितर बढ़े ने इसारे महरजर नजी सिंग दे राजकाल दुरान बढ़े ज़़ों पीजनों आत और ते क्या जानदा भी गोल्डन एज ऑफ पंजाब बन्ने जानदा भी चाली पंजाब साल सुक्षामती दिना निकले राजबाद बढ़े अड्मिन्स्टेशन करके जी ओटों है सारा कलादा काम होया जिनने पराणे नेचर्ज गुरु साहब दे मिल दे ओवी इस जिक काल दे दौरा हानों काम होया जी मैंनु लगदा के उस तों बाद जिव जव ज़ो साठे विच प्रोस्परर्टी ज़्यादा हों दी गई हूं हूं दरान ए चीजां साठे चु कट दिया गई है जी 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 ज़ी जिंदगी दी ज़ी असली असली मैंने जी जी आर तक सी होदे तो असी वर्शलाइजेशन हो रही है या जीवन भी बिल्कुल तुसी सभी फर्मा रहे हो मैंनू ताओ गल चेते आंदी है किसे ने पुछिया सी किसे नू के चल पाई हो थे बुक फेर लग गया किताब बना मेला लग गया ते अपना चलिये के दा नहीं मैं टीवी दे देख लांगा सो साठा कोई रुजान को जद्ना दा भी बन गया है खैर ऐसी गल करिये असी नाल नाल तुआडियां तस्वीरा में क्योंकि जे तौड़ी अवार्ड्स दी रिवार्ड्स दी या तौडी रेकुनिशन दी या तौड़ी गल करिये मेरा ख्याल है साठे को लवर्के काट है इनने ज्यादा तुसी कम कीता है सिर्फ असी तौड़ीया कुछ कला किरतीया असी दखाणिया चावाँगे और नाली जदों सी काल कर दे हैं सा करपाल सिंग जी दे उना दियां भी कला करती है असी अपने दर्शका नो दखाणा चाँदे हैं पर तुसी ये दसो कि 드रिबार सहب दे मيोजियम दा दरिबार सहब दे जड़ा जाइब kard है जड़ा मुडले तौर्डे उते मेरा ख्याल है कि सारा कुछ जड़ा उबर के सामने आनदा करपाल सिंग दा कम है उदे बारे को जानकारी दा करपाल सिंग वो किंद्री से खजायबकार होदे बाननी फाउंडर आर्डिस्ट में उनना ने उनी सुपच्वीन जादे वेच्छ लायल खालसा कालोगी बिलंदर वेच्छ उदों प्रिंसिपल लग बुर्परचन सिंग तालब प्रिंसिपल होदे सिगे उनना ने इजना पिजाईदियां पेंटिंग दी एक्जिबिशन एक कुछ लगवाई जी प्रिंसिपल सबीर संग वी उदों दे सी ते उ तर्मपरचार कमेटी जीपी सी होदे प्रिंसिए ते उनना ने देख आ कि बहुत नवे कला काम हो रहा है मझलों पेली वर इसी किसे कलाकार ने इतहास थे चितर ताग के इतहास किसे ने चितर रहा है फिर उनना ने गाल करके एस एपीसी वर लो ऐस आर्टिस्ट पिदाई नू उत्वे बला लिया अमरस्ण ची उनीस सुच पिंजा देविच जी तेर भर रहने जडियां पहलियां तस्वीरां तशी देग देओं जी तीयां दियां अर्दास संजो सारी चितरी पाई मनी जी बंग जी बंग तारू नेज जयां ते तेंगे वो तस्वीरां बढ़ाई आते फिर उनीस सो अटविंजा देविच मियूजम देआ उदगाटन होया जी जी ते लो पिलियां मुड लियां तस्वीरां उसी औरकबाद फिर उते वो उनीस सो बार्ट तक उताने काम किता और जिदे तुसी बड़ा क लू कारा, मुलतान, दीफते, हूर इस तरह नियां सारियां पेंटिंग्स जड़े सिक जटायल बंदा हो जी जड़े विच एक चीज नोट करनी चांदा क्योंकि इस तो पहला जड़ी सिक आर्ट सी पामे ओ कांगडा आर्ट है या राजस्तान आर्ट है या वैसे को पेंट लिए गुरू साब दियां में, उदासियां दियां में है गी पर उदे विच आउटलाइन्स हो दियां सी, पर मेरा ख्याल है जिमें माइकल एंजलो ने इस स्टाइन चैपल दे विच जड़ियां बाडी दी परपोर्शन नो काइम रख दे होयां, उदे अनुपात नो काइ की पर ही के नसाता को दे चाहियां की एक किया जा सकता है के सिख कला दे विच, सिख कला जगत विच, पहला उपराला उस पदर दे, उस लाइन दे उते, पिता जी दा सी? अजी, बिलकुल है सही अब्जर्वेशन है की तवाडी, पहला कांगडा स्कूल अफ आर सी जा उदा ऑफशूर सी सिख स्कूल अफ आर जी दे विचे सी गुरु साथ दियां, पराणियां मिनियेक्चर पेंटिंग्स देख देह गयां, या रंजी संग वोदे शेहजाद द स्वीरां देख देख देयां, वो एक अपनी वक्री शेलीगत स्टाइलाइजड आर्ट नो समझा जाना चाहिए दा, वो बनलब उदे जो फॉर्म था है गी या, वो रियलिस्टिक नहीं है गी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, लिलकुल, इस तरह आप बंदा देख देख दे जी, हाँ, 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 हा वो इस तो वक्त पे स्थिती जि बाबा दीर से नू बढ़ाउगा या हूरुत मतलब वो एक औरीजनल एक बाड़ गया पैमाना बड़ गया ना इस्टेंडर जिमें है यह जी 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 अपनी इमेजीनेशन पावर देना साथी सामने सकार करती था जी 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 आसी जन्रेल सिंग जी तुसी बहुत अच्छी जानकारी दे रहे हो पर सानू लोड़ है एक चोटा जया वक्वा लेंड़ी और तोड़े गालबात क्योंके साड़े दर्शकाली बहुत जानकारी पर पूर है और मकसद है शायद साड़े अंदर भी कुछ उस्दे प्रती और चेतनता पैदा हुए या कुछ शौक पैदा हुए एक वक्वा उदेबाद मुड़ हाजर होने है जिलाइन ते बढ़े रहे है जास्क पिल्यादी दिस्वूज वंदर शिकानदा वक्वे देबाद निकास वागित है दरबार साहब दे म्यूजियम उस दी उसारी और उदेवे साकरपाल सिंग जी दी देन और उना दे सपुतर साजर्नाईल सिंग दी जबानी जीडे खुद ही एक बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं और उसी कुछ तस्वीरा साजर्नाईल सिंग जी दीन असी एदखा रहे हैं जी दे वेच उनाने बाबा गुर्दित सिंग कामा गाटा मारू और होर ए गुर्द्वरा साहब दे वेच उसारे गए जिसनु वाल मियूरिल्स किया जानता है ए दो ओ तस्वीरा हन ते इस दे बाद जड़ी अगली तस्वीर है साजर्नाईल सिंग जी दी बनाई होई ए प नाल सिंग जी देना गाल बात करांगे ते नाल ही साकरपाल सिंग जी दियां पेंटिंग्स जेडियां के सिख इतिहास नू उनाने जिंदा कर देता जर्मनी दे विच यहोर थामा दे विच योरप दे विच शुरू होया जदो चर्च दे विच बाइबल दी पूरी कहाणी दिवारां दे उत्ते उक्री जान दी सी उनानों जदों पुछ्या गया के तुसी ए पेंटिंग्स क्यों बनाईया उनाने जवाब देता पादरी दा कहना सी के वक वक बुलियां बोलन वाले लोग उनानों हर पाशन उनानी जबान इच नहीं देता जा सकता पर ए तस्वीर देख के कुछ केन दी लोड़ नी पेंदी साकरपाल सिंग जी बनाई होइ बाबा बंदा सुन बहादर दी तस्वीर बाबा दीप सिंग दी तस्वीर यह उन्जेडियां कोडे दे उत्तों बाबा विदी चंद जिस विले आरे हैं यह सिंग्णियां जेना दे बच्चियां दे टोटे-टोटे करांके गनाज हार पाये जा रहे हैं उदे बाद कुछ कैन दी लोडनी पेंदी सो ए सा जर्रेल सिंग जी ए तुसी दसो के इतनी जड़ा शांदारे सारा काम होया सा करपाल सिंग जी ने किदरों कोई एदी कोई ट्रेनिंग लेई या किडे स्कूल दे नालोना नो जोड़िया जाए हाँ जी लमा साब उनने कोई विदी वत आर्ट की कोई ट्रेनिंग नहीं लगी जड़ी आम बच्चे स्कूल च दसमी तक कर ड्राइंग दा सब्डेक्ट पढ़ देने कोई उनना ने पढ़ेया थे बाक्ती जो भी छी उननने उस वैस किया थी कलाकार साल हम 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 तो até हिने नजीक पहिए एटा सत्गुरू दा करजा है उनना जा नयकों given आज जेडिया पेंटिंग्स बढ़ाइया हैं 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 जेडिया डरबार्सा अपराु जेडिया और रबारद हऊ कित मित आ Lillypa कित्रतिया हैके न तो एलावा भी औना पेंटिंग हैं आजे तक वो सामने नहीं आई हैं आजी कई पेंटिंग है गियां और दूरियां रहे गियां जोग अचानक उनीचो नपने दे विच एक्सिडेंट विच अकाल चिलाना करके पेंटिंग साथे चेंडी गरस्ते रखा रहे गा उत्थे पैयाने उत्थे विच जिस तरह शाम सि ठाटारी वाला गंदावादर सराम नफदे का रहे हैं तो जीडियां होना दी कलम नल ब्रश दे नाल जीडी शुरूआत हुई तो अन्यू लगदा है के तुसी उसनो मकमल कर सकोगे यहां जी मैं कई चीजा जडियां वह मकमल कीतियां वही हो जो दो बहुत वाटकारी तुस्वीरां सी यहां एक गुरुग बेन सिंग साहब सरसा त्रया पाहर कर रहे ने एक आठ फुट शोड़ां फुट लम्मी पेंटिंग सी गी एक और दूजी पेंटिंग वही है इसे तर अजी सिंग चमकार साथ ते जंग दे विच वही हुंँ फिर कम्पीट कितियां तो दराखदूर साभ बाबा सिवा सिंग भी बना रहे ने अजाए कर निशानिकाल साथ उदे विच जान जी है खेक है ते हुन दरबार साथ ते उस म्यूजियम दे विच उदी की हालता है उस सम्भी यां जा रहें हैं उस तरह सम्भी हैं चाह रहें है कि मैं प्रोफ़शनलि क्वाली प्र टेक्नीशन होझ चाहे देया जिस तरह म्यूजमांद चुम्दे में ज़रे क्योंकि over a period of time उते दर्बाद साब दे नजदी खोन करके स्रोवर दे नजदी खोन करके उते dampness बहुत अफेक्ट कर दिया, humidity बोजन दिया, सो उना चीज़ां तो सामसमाल करनवा थे, professional qualified art restorer में चाहिए देने जड़ी हम कई चीज़ां होते, नहीं ठीक है कियांगा, कलवज खराब हो रहे ने, ठीक है, उना भी सामसमाल हो सके, तर मैंनु लगदा भी इस तरह मवजूता दौर हैगा चल रहे है, और सारा ही होते समाज कि प्लिटिकल वर्तारा हैगा या पोता पीपाई होई है, उस तरह किसे नहीं इना सूखम चीज़ां बारे सुचंडी वे ली हैंनी क्योंके आम तो औरते जिड़े बार म्यूजियम्स हैं, पेंटिंग्स लिए खास करके उना दी कोशिश हों दी है कि बिलकुल कैमरे दी फलेश ना इस्तेमाल की पी जाए क्योंके उदेनाल उनानों तस्वीरानों नुकसान पहुचता है, होले होले उदेते असर पेंदा है सो ए मकसद भी इदाए सिगा सारी गाल बादा के जे तो आड़ी आवाज ओ जिड़े राक रखाओ दी जिना दी जिम्मेवारी है ओ कीमती विर्सा उसनों ठीक तरह सामब्या जाए, उदेले ऐसे हाल बनाए जाए जिदेते वाता वरंदा या होर किसे चीज़ दा आसर ना होए और उस सारी चीज़ जड़ी है किती जाए ते अखीर लाज़ साड़ा स्वाल है जिनाल सिंग जी, कि उना दी साकरपाल सिंग जी जड़ी लाइन सी या उना दा जड़ी टेक्नीक सी उसनों कोई होर उना दी सोच दे विद्यार थी, या को होर नमे अबर दे ओ अगे तोरन्दा या अगे पासान करन्दा कोई उपराला कीता गया लाभा साब बहुत वजिया स्वाल किता है तुसी निगी तोर पे था मैं अपने तोर पे था उन्ना दे जड़े पूरने ने उन्ना ते चली रहा और जड़ी उन्ना दी सोच सीगी इता हासनों दरसों दी उदे थे कम भी कर रहा है पर मैं एक मतलब कहना जाओंगा कि पंजाब दे विच जी रेक कलाकार हैगे ने जी थोड़ा बहुत की सपसेरुची रखते भी ने उन्ना दे कम दे जान सदा सुपा सेंग और ने कम दे आल दोड़े ही कुमी जा रहे ने कोई नमे सब्जेक्ट्स जा नमे विशेजड़े नहीं चितरे जा चुके उन्ना वल कम करन दी रुची बहुत कट है और जड़ी अदेयान या हिस्पीदा अदेयाना या टेकनिकली आर्ट ना भी अदेयाना एनेटमी या होर्स जा या दा लब चैस्पेक्ट भी नहीं ठीक ठीक है तो सानु आस है तुसी नमे विशेड़ी गाल कीती मैं पहले भी जिकर कीता है सानु आस है ओ सीम जड़ा डाक्टर गंडा सिंग जी ने लिखिया बाबा जसा सिंगा लुबालियानु किया गया सी के सरहंद गुरू सहब दा पाराख होते लेके सिंग ओधिनाल हाल चला रहे हैं वो एक गजब दी और पेंटिंग होएगी जिमें साकरपाल सिंग जी दी बोता सिंग करजा सिंग दी जड़ी फोटो है वो भी कितिहास ता एक जिन्दा सबूत है सो तो अधा जिन्दा सिंग जी समेदी काटते कारण तो अधा बहुत बहुत तानवाद हाला के एक गलकैनी बनदी है सिक रैत मरियादा दे वेच तस्वीरां दे बनान दे उत्ते कोई पाबंदी नहीं है उनानों पूजड दे उनानों मत्ः टेकन दे पाबंदी है हाँ पाबंदी है पर कई वरी असी दोनों चीजानों रालगड का जाने हैं और जिदे करके असी केई पुलेंखे खुद अपने वाले उजार बोढ़ लेंदे हैं सो त्वाड़ा प्रोग्राम मिच आनली बहुत बहुत तानवाद शुक्रिया और सत्स्रियकाल त्वादा भी ब पेटे जिनाने काफी विस्थार सहत आपनों सारा कुछ दसिया किस तरीके दे नाल के में म्यूजियम बनेया उदी हुनदी की अवस्ता है समय एक छोटे जे ब्रेक दा और नाल ही तुसी सानों काल कर सकते हो 718-786-521 जस्ति जाती के सुजव अंदर शिकानदा वक्वे दे बाद निगा स्वागत है दरबार साहब दे म्यूजियम सेखेते हास्तियां कला कला करतियां दी साम उदा पिछोकर वर्तमान अतिपविक बारे असी गालबात कर रहे जी हलो हलो है जी कौन बोल रहे जी है जी वाइग जी खी हाल है ठीक है जी आज तरफ प्रोग्रम दे तो वरी इंप्रेसिव आमन काफी चंगा की तुस्री इड़े म्यूजियम दी गाल की ती है जी जिसे अमेरिका वेच चानेड़ा वेच सारे थे म्यूजियम आर्ट म्यूजियम है गयने कुछ ऐस्टरा था कोई फोर्म ज जी सब्सक्राइब कि बहुत ही बुरी हालत है कि इस वले इवन जड़े थले पेंटिंग दे डिस्क्रिप्शन से देती होई है ना जी इवन ओ भी खराब हो रही है जी जी ते कोई ऑर्गनाइज़ेशन एस जी पीसी तो तो सानुजाला में भीदा उन किस सरा उनोंनों कीत को मुझाल कीती सी कि अंदर जिस सब्सक्राइब करते हैं तो सारी मिना का रही है जी जी तो जोड़े कार से वाल बाबड़ेर जद ़नों किया जान्दा होगाए तो जी पने शे आपनी कार सुरू सारे कारा उनों की अपनीय आप देटर फो इसको भी आप रपैर कार रहे है यसे शुरू तो उन्हों दे पेंटिंग्स देखे आ रहे हैं बड़ी कुछी हुई है जो उन्हों दे बेटेल लेके आए जी उन्हों सुनिया साथे विचार जी बाकी उन्होंने काफी कर ला उन्होंने दाज़तियां की सारा पिलिटिकल सेट अप होया है चीक है तो साड़ा भी मकसद स्दीप सिंग जी एही सेगा कि कोई किसी दे तनकीद नहीं क्रिटिसिजम नहीं है पर जड़ी हालत है उन्हों संबालन दी लोड़ है क्योंके साड़ा बहुत बेशकीमती खजाना है और जे अगर एक वर चला गया मुड़ एचीज नहीं मिल सकत तुसी भी कोशिश करो और अपनी आवाज और नाल हम ख्याल लेके उना तक पुछाओ असी ताओ कारी ही रहे हैं और सट्वाडी आवाज उते जावी रही है बहुत बहुत तानुवाद पर जाए है तैक हलो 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 साट्शीकाल कौन बोल रहे जी लापशा मैं रतन बोलन जी कितो बेर जी मैं तेक शोटी सजाद देने चांदा है कितो बोल रहे है तुसी रहतन जी मैं फिल डल के तो बोल रहे है जी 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 मोड़ तो ही सदार करपाल सेंग होरां वास्ते ग्रीब दे डल दे विच रब जिननी पदर तेज़त है गिया जी जेस तरह साटे करतार जर्मन तो आयसी जी उनने जी आदी ग्रांत है ना उस ते सप्रे मार्या सी ते एक यह सी के एदी लोंगे विटी कई सा साला तक बढ़ जाओगी मत्वे एंज दा एंज रहेगा इस तरह दा कोई प्रिकॉशिंस ले आजावे सप्रे दा केमिकल दा कोई जेदे ना एन तो अड़ी राय जड़ी है यह बिलकुल तक्नीकी मामला है मैं खुद देखिया है के वैटीकन दे विच वी जड़ियां पेंटिंग्स हैं गी है और लगी है दिवार दे उते चात दे उते हैं गी है ते अगर उदे विच किदरे कोई त्रेड आई या फिका पे आई ते ब पाकिंगो रुस्तियां कापियां था पूरियां होनियां चाहिए दिया है अजी है मुडली चीज वाल ही नहीं जा सके ते मैंनू लगदा है कि साड़ा जो हाल है ना किसे नो कड़ी दे दे ओ ठीक कर दे ते ओ स्क्रूडराइवर ते लेके पलास लेके ओ थोड़ी लेके उ उनू रिपेर कर दे कोशिश करता है यह हालत है जी चलो गुरू किरपा करें शायद कुछ इदे वाल भी इदे वाल सोच सकी है जेड़े सोचना चांदे है जेना दा जिम्मेवारी है तो अड़ा इस बारे अपने विचार देन ले बहुत बहुत पानवार तो ड़े शुक् जी पर उनू जी हाँ जो वी थार्ट राजे वागी आज एक कि मूधा साधे वास एक वो ऐसा नजर्गी दे टाय चुक्किया कि साधी वो कि बाव बावां चुक्किया जी खिए पोनी अज्य को बाबादीष ऊगी आगी अनू रिखिए पाबादीब सिंह जी पायकारू सि पर्त पर्त पाज़ा हुए्चारी नहीं पर्तियां कि चितना उन्हें、 हउट है केुपनी पखाई जीज जितना उन्हें जरुम्ता हुए… मैं जी अचारी हुआ कि आद्न हम देता है कि यू तटी नहीं डही गात रहा हुआ है कि आए वक्षां पारा हुनिया करी वर इस देश के भी बहुत अच्छा लगा जी जी एनन संबाल्वन्दी बोड़ा चाहे वो अपने अरब अधर साब वेचा से चाहे कि जो गुर्वराद साब वेचा जाए गी है जी पर भी जाए गी है उनना उनना संबाल्वन्दी जाए गाले है कि चेड़ी साकरपाल सिंग्ची दी शक्सियत दी खासियत एए कि ओ मुड़ हन पहले हन ओ चितरकार चेना ने इतिहास नू सही हुमन बाड़ी दी प्रपोर्शन दे विच उननने चितरे चितरे और उस दे विच उनना दियां बहुत स्यादा पेंटिंग्स चेडियां आजे तक सामने भी नहीं आई हैं तो ए जड़ा खजाना उनने जड़ा दिता है गया है ते इनू सामबन दी लोड़ है पर साथे विच अवेसले पांदी भी मैं दा सकदां नहीं अवेसले पांदी इंतहा है वो इत्धे तक है के एक पेंटिंग है गी है ओ के ए माराजा रंजीत सिंग हरी सिंग नलवा उना दिये पेंटिंग है बंगला साब बगेल सिंग म्यूजियम दे विचो लगाई है वड़ी करके और उदे थले लिखे है के माराजा रंजीत सिंग हरी सिंग नलवा उना दिये कैमरे दी फोटो है माराजा रंजीत सिंग दे बादशादी फोटो है जेडी के उदे थले अपना ना लेके इस तो मतलब होने इन दे बारे कोई कमेंट नहीं हैगा कि जे अगर साठी सोच और चेतनता ते अगर बनियादी इना मतलब कमी है तो अड़ा बहुत बहुत तानवाद शुक्री हेलो हेलो हेलो, तुसी लाइनते हो, कौन बोल रही है जी? हेलो, मैं जी समीप सिंग बोल रहा फिरत देक वरी दस्व समीप सिंग जी हाँ जी के करना सब्सक्राइशन से कि जिसरा पजाब जिसरा शापे सी सारे आयनी उना दे इस पेंटिंग शेजिए जिछ करपास सिंगी यह पेंटिंग है गी हैं उनना ने एक वोधी बुक लैट रए ने प्रिंट कीती है उस बुक नो अच सी अमेरिका जब्टे एक्चली ऐसी एक्जिबिशन टियार गीती हुई थे पर देटेश काफी लगाई हैं पर असी उन्होंने यूज करके अनराज करके अन्हों फोटो कापी कीती। मैं ते मेरा बरदर तेई ती प्रड़ा आर्मी चाहिगा थी पूरी एक्जिविशन बनाई है। उन्होंने इंग्लेश फिर तर देश्क्राइब कीता आया तागि अमेरिकन्स देखन। इससना ता कुछ जियन अदेश पेंटिंग जिससना आज उन्होंने बेटे आए ने कुछ इसना वनने डिजिटाइज कारके अन्हों। आलरी है गया है, ओ कम हो चुका है, ओ शिरोमनी गुर्दारा परबंद कमेटी ने म्यूजियम सिख म्यूजियम करके कताब चापी है, जिदे विच जिनियमी तस्वीरां दरबार साथ दे विच है गी है, ओ सारी ये सारी हो दे विच ओनाने अच्छी हाई रेजोलूशन दे व प्रोग्राम आपने विरसे बारे, आपनी विरास्त दे बारे और खास करके साकर पाल सिख जी दे, ओ मियारी काम दे बारे जिड़ा काम होनाने कीता है, और जिड़ा के आनवाले आर्टिस्ट ले उनले वी परे नसरोत है, मकसद इस प्रोग्राम दा एही सी के तुसी उस का नो देखके उदेवाल असी चितन होईए असी अपने अवेसले बननो चड़िए ए प्रोग्रम तो अनू कितना दा लगा तुसी इस ते बारे सानू इबेल करो info at justminjabi.com लामबाइड justminjabi.com ते एक होर प्रोग्रम लेके कल शाम नो मुड़ दुबारा हाजर होंगे तद तक अजाज़त दो बहुत बहुत तानवाद शुक्रिए